हेलो गाइज, आपका स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल work Gyan में। आज का वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। आज हम एक 25 लीटर का geyser का इंस्टॉलेशन से लेकर और इसका पॉइंट बनाने तक का आप लोगों को बताने वाले हैं और आप लोगों को सिखाने वाले हैं। अगर आप geyser पहली बार लगाते हैं और चाहे आप घर पे लगवाते हैं geyser, तो प्लम्बर लोग क्या गलती करते हैं पॉइंट बनाते टाइम में आपको ध्यान देना है। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो ये देख सकते हैं ये क्रॉम्पटन कंपनी का अमिका मॉडल का geyser है और इसको लगाने का प्रोसेस काफ़ी ईजी होता है। पीछे में दो फास्टनर आपको लगाना होता है, एक इस साइड में आपको लगाना है, देख सकते हैं जैसे वीडियो में दिखाई दे रहा है, ये फास्टनर लगाना है, इसका मेजरमेंट कर लेना है, पीछे का सपोर्ट का होल टू होल मेजरमेंट कर लेना है और एक इधर लगाना है। तो दोनों साइड में आपको एक एक फास्टनर लगाकर उसमें आपको geyser को टांग देना है, तो geyser हमारा इंस्टॉल हो जाता है। अब रह गया इसका पॉइंट बनाने का प्रोसेस। तो पॉइंट बनाते टाइम में आपको किस बात का ध्यान रखना है, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा तो आप लोगों को समझ में आएगा। तो ये देख सकते हैं ये हमारा एक राइट साइड में है हमारा कोल्ड वाटर का और लेफ्ट साइड में है हमारा हॉट वाटर का, आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। और आप लोगों को क्या करना है कि कोल्ड वाटर में आपको एनआरबी लगा देना है। एनआरबी इसलिए लगाया जाता है कि पानी वापस नहीं आएगा जब गर्म हो जाएगा तो। तो ये देख सकते हैं हम क्या कर रहे हैं कि टंकी से जो हमारा पाइप आ रहा है, जहाँ से टंकी से पानी सप्लाई हो रहा है, वहाँ पर हमने एक टी लगाकर और इसको लाए हैं geyser के सामने हम लेकर आ रहे हैं। देख सकते हैं यहाँ पर हमने एक टी लगा दिया है और टी लगाकर यहाँ से पाइप हमारा जाएगा geyser के सामने। ये देख सकते हैं ये टंकी से हमारा पानी आ रहा है, सप्लाई हो रहा है। तो ये देख सकते हैं ये हमारा geyser के सामने जाएगा। तो geyser के सामने हमारा ब्रास एल्बो एक लगेगा ऊपर में, जहाँ पर एंगल वाल लगाना है। और इसका हाइट आप लोगों को कितना रखना है ये भी आप लोगों को आगे चल के पता चल जाएगा, वीडियो को अगर आप अंत तक देखिएगा तो। अब जो है ना मैं आप लोगों को बताऊंगा ना, इस बात को आपको ध्यान रखना है और हमेशा याद रखना है। अगर आप प्लम्बर का काम करते हैं ना तो क्या करना है कि सबसे पहले आपको फिटिंग को सफाई करना है और फिटिंग में सॉल्वेंट लगाना है, उसके बाद आपको पाइप में सॉल्वेंट लगाना है। इस बात को आपको याद रखना है। ये एक स्टैंडर्ड होता है, इससे लीक का चांसेस 99.9% ख़त्म हो जाता है। अगर आप फिटिंग को सफाई करके सबसे पहले फिटिंग में सॉल्वेंट लगाते हैं, उसके बाद अगर आप पाइप में सॉल्वेंट लगाकर और पाइप जब आप फिटिंग के अंदर डालते हैं ना तो इसको थोड़ा सा घुमा देना है। घुमाने के बाद से आपको इस तरह से हाथ से पोंछ देना है जो भी सॉल्वेंट बाहर आता है। इस बात को आपको ध्यान रखना है क्योंकि 100% ये लीक प्रूफ होगा, आपको मैं गारंटी देता हूँ। इस तरह से अगर आप काम करिएगा ना तो लीक आने के चांसेस ही नहीं रहेगा। ज़्यादातर मैं वीडियो में देखता हूँ कि प्लम्बर लोग सबसे पहले पाइप में सॉल्वेंट लगा देते हैं, जो भी उसका सॉल्यूशन है उसको लगा देते हैं, उसके बाद फिटिंग में लगाते हैं। ये गलत है भाई। आपको अगर आप काम कराते हैं तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले सॉल्वेंट आपको फिटिंग में लगाना है, उसके बाद आपको पाइप में लगाना है और इस तरह से आपको पोंछ देना है, सफाई कर देना है ऊपर से, तो ये साफ ज्वाइंट हो जाता है और आपका लीक होने का चांसेस हंड्रेड परसेंट ख़त्म हो जाता है। इस तरह से आप अगर ज्वाइंट करिएगा तो ये क्वालिटी वर्क होता है। अब ये हमारा ओके हो गया, हमारा जो पानी सप्लाई जाएगा geyser में, इसका काम हो गया। अब हम गर्म पानी के लिए सी पी वी सी का काम करते हैं। तो देख सकते हैं इस तरह से आपको पाइप अगर हेक्सो ब्लेड से कटिंग करते हैं तो इस तरह से आपको सीरीज कागज़ से रफ कर देना है। उसके अंदर क्या होता है, कचरा वगैरह रहता है तो वो जाएगा geyser में या टैप वगैरह में जाकर फंसेगा, तो इससे क्या होगा, geyser ख़राब होने का चांस रहता है और जाम हो जाता है पाइप उसका। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। इस तरह से आपको सफाई कर लेना है। सफाई करने में कितना टाइम जाता है, दो से तीन मिनट भी नहीं जाएगा आपको अगर साफ़ करिएगा अच्छा तरह से। तो इस तरह से आपको साफ़ कर लेना है। जब भी आप हेक्सो ब्लेड से कटिंग करते हैं तो उसका बुरादा रुक जाता है और फिटिंग में सॉल्वेंट लगाना है सबसे पहले आपको। इस बात को तो आपको लिख कर रख लेना है, इस स्टैंडर्ड को फॉलो करिएगा तो आप कहीं पर भी काम करिएगा तो आपसे कोई लीक हो नहीं होगा, इस बात को आपको ध्यान रखना है। और इस तरह से पुश करके आपको थोड़ा बहुत घुमा देना है, फिटिंग को घुमा देना है, पाइप को घुमा देना है और इस तरह से आपको पोंछ लेना है। इस बात को आपको लिख कर रख लेना है। इस तरह से अगर आप काम करिएगा ना तो ये क्वालिटी वर्क होता है, इससे आपका कस्टमर भी खुश रहेगा और आपका काम में भी नंबर वन आप बन जाइएगा। आपका काम में भी अगर शिकायत नहीं आएगा तो कोई भी बोलेगा कि हाँ ये आदमी काम अच्छा करता है। अब ये हमारा पॉइंट बन के रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर हमने एंगल वाल भी लगा दिया है। अब इसका हाइट कितना रखना है तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको 40 सेंटी रखना है। जहाँ पर आपका geyser लगा हुआ है वहाँ से उसका geyser के हाइट से 40 सेंटी और मिनिमम आपको रखना है कितना, तो 30 सेंटी। ये देख सकते हैं ये हमारा टैप भी लग के रेडी हो चुका है, जहाँ पर हमारा हॉट वाटर आएगा geyser से जब गर्म होगा। ये पॉइंट आपको कितना रखना है, कम से कम 30 और ज़्यादा से ज़्यादा आपको 40 सेंटी रखना है एंगल वाल के डिस्टेंस। इस बात को आपको ध्यान रखना है। अब हम क्या करते हैं कि होस पाइप कनेक्ट करते हैं। तो होस पाइप आपको कनेक्ट करना है ना, तो आपको इसमें स्पिनर से आपको टाइट नहीं करना है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। इसमें खुद टाइट करने वाला दिया रहता है अगर प्लास्टिक का होस है। अगर आपका मान लीजिए कि आप एसएस का होस पाइप लगा रहे हैं तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना है कि स्पिनर से अगर आप टाइट कर रहे हैं ना तो ज़्यादा ज़ोर से टाइट नहीं करना है, दबाकर जब अगर टाइट हो गया, अगर स्पिनर पे टाइट लग रहा है आपको, आपका बल ज़्यादा नहीं लगाना है तो आपको छोड़ देना है। और नहीं तो आपको अगर आप प्लास्टिक वाला होस पाइप लगा रहे हैं तो उसमें खुद टाइट करने के लिए दिया रहता है, इसमें आपको टेपलन टेप वगैरह लगाने का ज़रूरत भी नहीं है। तो ये देख सकते हैं ये हमारा एक जो है कि होस पाइप लग के रेडी हो चुका है। दूसरा होस पाइप सेम लगाएंगे और आपको स्पिनर का यूज नहीं करना है और होस पाइप को आपको बराबर टाइट करना है। उसके अंदर एक काला सा रबड़ दिया रहता है, इस बात को आपको आइडेंटिफाई कर लेना है कि वो रबड़ रहना चाहिए, फिर आपको होस पाइप टाइट करना है।
और आपको ध्यान देना है कि अगर आपका geyser में पानी नहीं भरा है ना तो उससे पहले आपको geyser को चालू नहीं करना है। जब आप पानी भर जाएगा, फुल पानी हो जाएगा और पानी ड्रेन होने लगेगा, जहाँ पर आपने टेप लगाया है सीपीबीसी के माध्यम से होकर आपका पानी जो है कि गर्म पानी गिरता है ना, तो उस तरह से पानी गिरने लगेगा तो ही आपको geyser को चालू करना है, नहीं तो आपका geyser जल सकता है। इस बात को अगर आप ध्यान नहीं दीजिएगा तो अगर आप geyser चालू कर दिए तुरंत पाइप वगैरह लगा कर और पानी चालू करके अगर आप तुरंत चालू कर देंगे ना तो क्या होगा, geyser जल सकता है। geyser में अगर आप पानी चालू कर देते हैं, सप्लाई दे देते हैं कि पानी हमारा भरने लगेगा, तो आपको क्या करना है, जो आप नल लगाए हैं ना जहाँ पर आपको पानी भरना है गर्म, तो उसको क्या करना है, उसको भी ओपन कर देना है। उससे एयर निकलेगा, जो geyser में पानी जाएगा जब प्रेशर से, तो अगर बंद रहेगा तो कहीं से भी पानी का अगर प्रेशर नहीं निकलेगा तो क्या होगा, geyser में पानी ही नहीं भरेगा और आपका geyser अगर आप चालू कर देंगे तो जल जाएगा। इस बात को आपको आइडेंटिफाई कर लेना है और आपको जो आप नल लगाए हैं ना उसको खोल कर देख लेना है कि पानी गिरने लगा, खुले छोड़ देना है। फिर अगर पानी भर जाएगा तो अपने आप गिरने लगेगा। तो फिर आपको क्या करना है कि नल को बंद करना है। कुछ इस तरह से आपको पानी अगर गिरने लगता है तो ही आपको geyser को चालू करना है। अब हमारा सब कुछ लग के रेडी हो चुका है। अब हम geyser को ऑन करेंगे। तो ऑन करने से पहले आपको पानी का जांच कर लेना है। अगर पानी नहीं है तो आपका geyser जल जाएगा भाई, इस बात को आपको ध्यान रखना है।
क्लाइंट जिस तरह से आपको बोलता है कि उसको पॉइंट यहाँ पर चाहिए, जो नल लगेगा उसको पॉइंट वहाँ पर चाहिए, आपको वहाँ पर ही पॉइंट को दे देना है। हमारा क्लाइंट ने हमको बताया कि हमको वहीं पर उसका पॉइंट चाहिए, तो उसको हमने बनाकर दे दिया है। ये टेम्प्रोरी लगा हुआ है, तो इसको बाद में अगर उसको झीरी वगैरह काट के लगाना है तो बोला कि बाद में लगेगा, अभी आप टेम्प्रोरी जब तक हमको geyser लगा दीजिए। तो geyser इसी तरह से लगाया जाता है, आपको इस बात का ध्यान रखना है। वीडियो अगर आप अंत तक देखे हैं तो आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। अब हम पावर ऑन कर दिए हैं, इसमें सप्लाई दे चुके हैं, पानी हमने चेक किया था। अभी हम इसका टेम्परेचर जैसे ही स्विच को ऊपर करेंगे तो इधर ग्रीन लाइट जलेगा, एक और रेड लाइट अभी जल रहा है तो ग्रीन लाइट जलेगा, अभी पानी हमारा गर्म नहीं हो रहा है। तो जैसे ही हम क्या करेंगे, टेम्परेचर वाला हमारा स्विच है ना उसको ऊपर उठाएंगे तो हम टेम्परेचर एडजस्ट कर सकते हैं, पानी हमको कितना गर्म चाहिए। ये 25 लीटर का क्रॉम्पटन कंपनी का अमिका मॉडल का geyser है। अब हम इसका टेम्परेचर जैसे ही और बढ़ाएंगे, यानी कि पानी हमको कितना गर्म चाहिए उसको एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे ही हम इसको ऊपर कर देंगे, देख सकते हैं तो ग्रीन लाइट जलने लगा, यानी कि हमारा पानी गर्म होने लगा। तो इस तरह से geyser को लगाया जाता है और पॉइंट बनाया जाता है। वीडियो आपको समझ में आया कि नहीं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल पर आए हो पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यार 90% लोग बिना सब्सक्राइब किए हुए देखते हैं, तो अगर आप फेसबुक पर देखते हैं तो फॉलो ज़रूर करें हमारे पेज को। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।